हेलो हसन लोई श्टडी में आपका स्वागत है आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं आरोप के बारे में CRPC के अध्याय सत्रा में चार्ज के बारे में उसके बारे में अध्याय सत्रा धारा 211 से 224 तक में इसका प्रापधान है अगर आप हमारे चैनल पर नहीं तो मेरा चैनल नीचे रेड बटन दबाकर सब्सक्काइब कर ले मेरी इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट भी क्या करें तो आपरादिक के नियाय प्रसाशन में आरोप का महत्पुल स्थाने आरोप ही है जो नियाय प्रकिरिया को गति प्रदान करता है गति शील बनाता है यान कि उसा नियाय प्रकिरिया को आगे बढ़ाता है अगर आरोप ना लगे आरोप के आभाव में जो अव्योजन है वो प तो आरोप आज किस वीडियों में हम बताएंगे आरोप की परिभाशा, आरोप की परिभाशा बताएंगे, दूसरे बताएंगे उसका उद्देश क्या है आरोप का, तीसी बात हम बताएंगे आपको आरोप एबम परिवाद में अंतर क्या है, आरोप परिवाद में क्या अंत रहे हैं कि यह चर्चा करेंगे और चौथा बताएंगे कि आरोप की अंतरवस्तु क्या है आरोप की अंतरवस्तु अंतरवस्तु से मतलब है अंतरवस्तु क्या होगी जैसे उसमें अपराद आदी का नाम हो और समय इस्थान और व्यक्ति का नाम हो और पान नंबर बताएंगे जो आरोप है उस आरोप में गलतियों का पिरवाओ क्या पिरवाओ रहेगा गलतियों का और च्छे नंबर बताएंगे दरवारा सिंग का मामला दरवारा सिंग का मामला जो गलतियों से सम्भंदित है उसके वारे में चर्चा करेंगे आज की इस वीडियो में देखिए आरोप की परिवाशा पहले आरोप की परवाशा में कह सकते हैं कि आरोप अभियूत के बिरुद्ध अपराद की जानकारी का ऐसा लिखित कतन होता है जिसमें आरोप के आधारों के साथ साथ समय इस्थान एवम बस्तु का भी उल्लेग किया जाता है कौन सा इस्थान था कौन सा समय था कहां पर घटना हुई थी इसका उल्लेग रहता है जिसके बारे में अपराद किया रहता है अपराद हुआ होता है यह दिखाया जाता है उद्देश के बारे में देखिए उद्देश में क्या है आरोप का जो मुख उद्देश है वो अवियुक्त पर अपराद का दोशारोपड करना उसके उपर आरोप लगाना कि उसने ये अपराद किया है ये दोश उसके उपर लगता है अभी वो अपराद ही नहीं है लेकि उसके उपर आरोप लगा है किसी भी अपराद करने का आरोप के आधार पर ही अभ्यूक्त अपनी प्रतिरक्षा का तर्ग देता है कि मैंने यह अपराद नहीं किया है मेरे उपर जो आरोप लगाए गया है वो अपना तर्ग पेश करता है अक्सर यह होता है कि आरोप तभी लगा जाता है जब मजिस्टेट इस निश्कर्स पे पहुंचता है कि अब्यूत के बिरुद पिर्थम दृष्टया मामला बनता है त कि आरोप अब्म परिवाद जो है जो परिवाद है वो किसी अपराद की सूचना मात होता है परिवाद सूचना मात होता है जिसकी जिसकी जो सत्ता है वो आरोप के रूप में सामने आती है अब आरोप के अंतरवस्टू देखिए content of charge तीकि आरोप को साभधानी से किया जाना चाहिए साभधानी बरतनी चाहिए आरोप लगाते समय क्योंकि आरोप के अधार पर ही अवियूक्त अपनी पृतिphones रख्षा लेता है पृति रख्षा का तर्क प्रस्तुत करता है आरोप में यदि उन सभी बातोंukt-गा जिनके आधार पर कि अभियुक्त पर आरोब लगाया गया है अभियुक्त पर आरोब लगाया गया है उल्लेग नहीं किया जाता है तो तो तुटी होने के कारण आमान समझा जाएगा यह समझा जाएगा इसमें गलती है और आमान कर दिया जाएगा अगर कोई तुटी होती है इसलिए आरोप की जब बिरेचना होती है जब लगा जाता है तो बिरेचना करते समय कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए जैसे अपराद आदी का उलेक होना चाहिए कौन सा अपराद हुआ है उस अपराद के बारे में उलेक होना चाहिए पर तेक आरोप में उस अपराद क उल्लेक किया जाना अबशक है जिसका अभ्यूक्त पर आरोप लगा जा रहा है जैसे चोरी है दकैती है लूट है बलातकार है कोई जो नाम है उसे नाम दिया जाएगा बिदी के अंतरगत जो उस अपराद का कोई नाम है तो उस नाम को दर्शाया जाएगा धारा 211 में यह इ ज़िए ऐसा कोई अपराद है जिसे बिदी के अंतरगत कोई नाम नहीं दिया गया है और आरोप में उस अपराद की ऐसी परवाशा दिया जाना आवशक है जिसमें अभ्यूक्त को आरोप की सूचना मिल जाए अच्छा आरोप में बिदी और बिदी की इस धारा का भी उल् तो अभी मैंने बताया उस अपराद का नाम भी होना चाहिए और उस धारा का उलेख भी होना चाहिए आरोप लगाने पर जो समझत शर्ते होती हैं वो शर्ते भी पूरी होनी चाहिए अगर शर्ते पूरी नहीं होंगी तब भी उस पर विप्रीद असर पड़ेगा बुरा अपराद है अपराद के लिए अभी उक्त को अगर पूर्व सिद्ध दोष सिद्ध दोषका सहारा लिया जाता है तो उसे आरोप में ऐसे पूर्व दोषक दो चुगा है उसका तथ उसकी तित्धी और उसका इस्थान का उलेख करना चाहिए यानिके जो दोष बाद में ल स्क्रावारे में भी उले कि जाना चाहिए उस औरोप में मुखरजी मुखर जी搞 मुखर जी का के से ता उस बैक्ति का नाम जिसके विरुद्ध ऐसा अप्राद किया है ब cables की जाती है कि जो अफसन अप्राद किया है उसका prêt उसमें किया जाए और आरोप में समें इस्थान और भैक्ति के नाम दिया जाना चाहें यह दारा 210 के अनुसार दारा सुरी दारा 212 के अनुसार दोसो बारा में लिखा है कि आरोप में नाम ऐबं बैक्ति आदी का नाम दिया जाना चाहिए अपराद में समय इस्थान का उलेग किया चाहिए किस समय का अपराद है किस इस्थान पर किया गया उस बैक्ति यदि इस्थान और ल तो भी आरोप को सही नहीं माना जाता है अच्छा एक बात है कि यदि अभियोग्त पर संपत्ति के दुर्बिनियोग या नियास भंग का आरोप है तो उसमें उसमें क्या होता है कि तिथी और समय का दिया जाना आवशक नहीं होता केबल उस सकल राशी का या संपत्ति का विवर्ब दिया जाना चाहिए जिसके सम्मन्द में अपराद किया गया है इतना ही काफी है लेकि अपराद के किये जाने की ऐसी अबदी ऐसा समय उसके पिर्थम एाभव अंतिम्ति थी के अनुसार एक वर्ष से अधिक की नहीं होनी चाहिए यदिधारा दोसो ग्यारा और दोसो बारा धारा 211 ठीक है और 202 जो 212 के अंतर गजो प्रापधान दीये गए हैं उन विबरर से अभियुक्त को पूर्व रूप से अपराद को सूचित नहीं किया जा सकता तो आरोप में उस रीती का भी उलेख किया जा सकीगा जिसके अंतरगत आप अपराद किया गया है अगर आप 211 और 212 के अंतरगत उसे आरोप ने लगा पा रहे है तो 213 के अंतरगत उस पर आरोप किया जा गया है कि लगा जा सकता है अगर आरोप की गलतियों का पिरवाओ यह धारा 215 CRPC की धारा 215 में कहा गया है CRPC की धारा 215 में कि अगर आरोप में गलतियां है तो उनका पिरवाओ क्या रहे है यदि आरोप में अपरा सम्मंदी ऐसे किसी तत्य को दिया जाना रह गया है कि आरोप में दिया जाना आवशक था आरोप में एज चीजों को दियाना या तथ्यों को दियाना रह गया जिसको दियाना आवश्क था या विबरnh के कथन में कोई गलती रह गयी है या किसी बात का लोप किया गया है या उसको सही नियाय ना मिले ये धारा 215 में कहा गया है दरवारा सिंग के मामला जो है संदोजा 13 का मामला इसमें क्या कहा गया कि आरोप की भी रिचना में आरोप जब लगा जाता है तो उसमें तुल्टी का रह जाना तब तक खतरनाक या घा तक नहीं माना जा सकता जब तक की नियाए विफल नहीं होता अगर नियाए विफल होता है तब खतरनाक है और नियाए विफल नहीं होता है कोई तुल्टी रह जाती है तो उसका कोई प्रवावन भी पड़ेगा यह इस केस में कहा गया आज कि इस वीडियो में मैंने चाचा की आज की इस वीडियो में चाचा की अध्याए 17 आरोप के बारे में अब मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए जुड़े रहे हसान लाउस्टेडी के साथ ये नोट कर सकते हैं